वो घड़ी आ ही गई जिसका हर क्रिकेट लवर को बड़ी शिद्दत से इंतज़ार था, क्योंकि world cup is here and yes we are doing a world cup special show. आज से ठीक रोज़ाना 10 बजे आपसे मुलाकात हुआ करेगी, अपने पैनलिस्ट के साथ आपको ज्वाइन किया करूंगी, क्योंकि कल से एक बहुत बड़ा टूर्नामेंट स्टार्ट होने वाला है, world cup T twenty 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 four ninth edition, जिसमें 20 टीम्स होंगी। ग्रुप्स में डिवीजन है, हर ग्रुप में पांच पांच टीम्स हैं और टोटल चार ग्रुप हैं। इनमें से कुछ टीम्स ऐसे भी हैं जिनके बारे में ना कभी आपने सुना, ना कभी देखा, ना कभी जाना और ना ही किसी प्लेयर के बारे में कोई ख़ास इन्फॉर्मेशन है, लेकिन मेरे पैनलिस्ट के पास सारी खबरें हैं जो हम आप तक पहुंचाएंगे। पाकिस्तान का पहला मैच 6 जून को है और Pakistani T twenty world cup group A में इंडिया, CANADA, अमेरिका और आयरलैंड शामिल है। तो चलिए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं Umar Zahid, sports expert and sports analyst. अस्सलाम वालेकुम उमर, Welcome to Zor Ka Jor.
वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया।
और सबसे पहले तो मुझे ये बताएं, एक्साइटमेंट लेवल कितना है भाई, world cup सर पर है,
ज़ाहिर बात है मेगा इवेंट है और इस बार फॉर द फर्स्ट टाइम है कि बीस टीमें खेल रही है, तो एक्साइटमेंट जो है वो दुगनी ट्रिपल टाइम ज़्यादा है और बिल्कुल है।
सबकी है
और इसमें जो प्लस पॉइंट ये है कि डिवर्सिफाइड एडिशन होने जा रहा है, क्योंकि इतनी ज़्यादा टीमें हैं और कुछ एक्सपैट्स भी खेल रहे हैं जो एशियन ओरिजिन के हैं, डिफरेंट टीमों में वो एक्सपैंड हुए हुए हैं, तो वो क्रिकेट की क्वालिटी को मेरे हिसाब से और ज़्यादा जो है वो अपलिफ्ट करेगा।
बिल्कुल। अच्छा, इंग्लैंड सीरीज तो बारिशों की नज़र होगी और पाकिस्तान की परफॉर्मेंस तो आप ही बताएंगे कैसी थी।
जी।
तो मुझे ये बताएं कि अगर USA का मौसम भी ख़राब हो गया, खदशात तो हैं, खबरें भी आ रही हैं, तो फिर क्या ओवरऑल सिचुएशन होगी, क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे?
देखिए, रूल्स एंड रेगुलेशंस तो अगर आप बात करें स्पेसिफिकली तो सेमीफाइनल की अगर बात करें तो जो पहला जो सेमीफाइनल होगा उसके लिए रिजर्व डे रखा गया है और अगर बारिश हो जाती है, मैच पॉसिबल नहीं होता तो वो अगले दिन होगा। जबकि जो दूसरा सेमीफाइनल होगा उसके लिए ये है कि वो एक्सपेंड हो सकता है कि वेट किया जाएगा कि बारिश रुक जाए और दस ओवर जो है वो मैच होना चाहिए उसके लिए। तो लेकिन ये है कि कोशिश यही होगी कि मैच हो जाए वो, और ये हिसाब किताब होगा। बाकी जहाँ तक बारिश की बात आपने की है तो ऑब्वियसली चांसेस तो है और ये चीज़ होती है, लेकिन पाकिस्तान को चाहिए कि अब जो चीज़ें पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से बात करें कि बस क्लैरिटी ऑफ माइंड होनी चाहिए, जो हो गया सो हो गया। आपको world cup की कैंपेन शुरू हो गई है, यानी होने वाली है, कल से हो जाएगी, तो अब उस माइंडसेट के साथ खेलना है और जो प्लेइंग साइड है उस उसको अरेंज करने की ज़रूरत है और यूटिलाइज करने की ज़रूरत है।
हम्म। अच्छा, इंग्लैंड सीरीज में जो पाकिस्तान की परफॉर्मेंस रही है काफ़ी हल्की थी, ख़राब थी, क्या रीजंस हैं?
और जी, रीजंस तो काफ़ी ज़्यादा है। और आप ये देखें कि दो हज़ार उन्नीस की world cup की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान पाँचवें नंबर पे आया था और टॉप फोर टीमों ने क्वालिफाई करना था नॉकआउट स्टेज के लिए, लेकिन क्योंकि वो रन रेट की वजह से और बारिश की वजह से पाकिस्तान जो है वो क्वालिफाई नहीं कर पाया नॉकआउट स्टेज में।
हम्म।
तो ये चीज़ इस टूर्नामेंट में पाकिस्तान को ख्याल रखना होगा इसका कि रन रेट का और पॉइंट्स वगैरह जो है वो सिक्योर करे ताकि वो अपने लिए आसानी पैदा करे कि नॉकआउट स्टेज में वो चले जाए। जहाँ तक पाकिस्तान की परफॉर्मेंस की बात है इंग्लैंड के ख़िलाफ़ तो वो सबके सामने है। ज़ाहिर बात है काफ़ी लॉस का शिकार रही है पाकिस्तान की टीम और कोई किसी तरह से आप कह नहीं सकते कि पाकिस्तान की टीम ने अपनी ग्लोरी को डिफाइन किया है।
हम्म।
चाहे आप बैटिंग में देख लें, बॉलिंग में देख लें, फील्डिंग में देख लें, हर डिपार्टमेंट में पाकिस्तान की टीम एक्सपोज हुई है और जिसकी वजह से ओबियसली जो आपका मुराल है वो डैम्पन है।
हम्म।
और अब देखना ये है पाकिस्तान की टीम के लिए बड़ा चैलेंज है बाबर आजम लेड पाकिस्तान के लिए कि किस तरह से वो बाउंस बैक करते हैं, क्योंकि सारे लोग जो है वो क्रिकेट पंडिट्स जो है वो आगे जो है आपके आपको टॉप फोर में कंसिडर नहीं कर रहे, तो उनके साथ आपका मुकाबला ये है कि आपने उनको गलत साबित करना है।
हम्म।
वो किस तरह करेंगे, परफॉर्म अच्छा करेंगे और फोकस पूरा क्रिकेट पे होगा और अपने रोल को डिफाइन करके खेलेंगे एज अ यूनिट, तो फिर ही होगा।
अच्छा, पाकिस्तानी टीम पर अभी बाद में आएंगे, लेकिन पहला मैच जो है वो USA और CANADA के बीच में है। तो USA का कौन सा प्लेयर जो जिसको आप देख रहे हैं कि भाई ये तगड़ा है?
देखिए, काफ़ी प्लेयर ऐसे हैं और कर्टसी के काफ़ी एक्सपर्ट्स दोनों टीमों में खेल रहे हैं, चाहे वो USA में हो या CANADA में हो।
हम्म।
अगर हम USA की बात करें तो अली खान जो अटक में पैदा हुए थे और अपने टीन एज में ही वो USA जो है वो शिफ्ट हो गए थे, तो बड़े ही ज़बरदस्त प्लेयर है और फ्रेंचाइज क्रिकेट भी खेले हैं, CANADA में भी उन्होंने खेला है ग्लोबल T20, फिर आईपीएल में भी उन्होंने खेला है और इवन पीएसएल में खेले थे। तो अली खान बड़े ज़बरदस्त बॉलर है और USA की जो पेस बैटरी है उसको लीड करेंगे। इसके अलावा एक बहुत बड़ा नाम शामिल हुआ है कोरी एंडरसन, जो कि न्यूजीलैंड के फॉर्मर ऑलराउंडर रहे हैं और उन्होंने बड़े रिकॉर्ड जो है तोड़े हैं ब्लैक कैप्स के लिए, न्यूजीलैंड के लिए।
हम्म।
तो कहने की बात है बड़ी बैलेंस साइड है। फिर एरन जॉनसन एक ओपनर उनके हैं, बड़े ब्लिस्टरिंग प्लेयर है।
हम्म।
और फिर अगर CANADA की बात करें तो साद बिन ज़फ़र की क़यादत में खेलेगी CANADA की टीम और साद बिन ज़फ़र भी इनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, गुजरांवाला से, और ये काफ़ी अरसे से CANADA की टीम से वाबस्ता है और ये ऑलराउंडर है, ये लेफ्ट हैंडेड बैटर है।
जी।
उसके अलावा स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स कराते हैं। और फिर इसके अलावा जो है जुनैद सिद्दीकी एक और इनके पास है जो कि ऑलराउंडर है, लेग स्पिनर है। फिर इनके पास एक स्पेशलिस्ट ऑफ ब्रेकर है CANADA के पास, निखिल दत्ता, जो कि सीपीएल भी खेल चुके हैं।
वाह।
तो काफ़ी अच्छे, हर दोनों टीमों के पास अच्छे प्लेयर है और आपस में इनके पहले भी क्लैशेस हुए हैं, तो एक अच्छा इनकाउंटर देखने को मिलेगा जो कि world cup के नौवें एडिशन को लॉन्च करेगा।
अच्छा, USA का तो आपने बता दिया, कैनेडियन टीम के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट बताएं।
देखिए, मैंने कैनेडियन टीम के ही आपको बताया कि मतलब जैसे उसमें निकल दत्ता है, उसमें साद बिन ज़फ़र है, जुनैद सिद्दीकी है, ये वो प्लेयर्स हैं जो कि इम्पैक्ट डाल सकते हैं CANADA की टीम के बारे में।
हम्म।
और अगर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग आपको बताना है तो 2011 के world cup की बात बताता हूँ, चाहे वो बेशक वो 50 ओवर की है, उसमें ये बात है कि वो टीम ने पाकिस्तान की टीम को बड़ा टफ टाइम दिया था और पाकिस्तान की टीम जो है 200 से अंदर आउट हो गई थी, लेकिन कर्टसी की हमारी बॉलिंग इतनी कैपेबल थी कि हमने बंडल आउट कर दिया था CANADA की टीम को और डिफेंड किया था।
हम्म।
वो मुझे याद है हेनरी ओसिंडे एक बॉलर थे उनके, उन्होंने बड़ी अच्छी बॉलिंग की थी, इम्पैक्ट डाला था और मोहम्मद हफीज़ को जो है लेग बिफोर विकेट किया था।
हम्म।
तो CANADA की टीम जो है एक अच्छी टीम है और क्रिकेट से मतलब क्योंकि एक्सपैट्स ने वहाँ पे क्रिकेट को जो है प्रमोट किया है सम एक्सटेंट अच्छा मतलब मैच होने जा रहा है और बाकी टीमें भी चुकन्नी रहेगी क्योंकि इन दोनों टीमों को देखेंगे क्योंकि इनका पाला पड़ना है आपस में बड़ी टीमों का इनसे।
Let's see क्या होता है। अच्छा उमर, ये स्टॉप क्लॉक क्या चीज़ है? T20 world cup में पहली बार इसका इस्तेमाल हो रहा है, स्टॉप क्लॉक है क्या?
देखिए ये एक नया रूल जो है आईसीसी जो है इंडक्ट कर रही है और इसका जो ये इम्प्लीकेबल जो होगा कल से होगा यानी एक जून से होगा और उसका जो फीचर यही है कि टाइम की ड्यूरेशन को इंश्योर करने के लिए कि ये ना हो कि मैच तख़ीर का शिकार हो, मैच ख़त्म देर से हो, क्योंकि एवरेज जो चलता है ना मैच अगर एक इनिंग का हम करें तो एक, एक घंटा और तीस मिनट का होता है।
हम्म
तो ये होता है कि ये प्लेयरों को इस चीज़ के लिए अलर्ट करना कि जल्दी जल्दी ओवर्स करें।
हम्म।
अब उसका ये होगा रिक्वायरमेंट ये होगी कि साठ आपके पास सेकंड हो गए और साठ सेकंड के अंदर आपने दूसरा ओवर शुरू करना है। जब एक ओवर ख़त्म हो गया तो विद इन सिक्सटी सेकेंड्स करना है और उसमें ये होगा स्क्रीन पे काउंट डाउन शुरू हो जाएगा सेकंड्स का और उस दौरान आपने अपना बॉलर दूसरा बॉलर आपने लेके आना है और आ, उसने ओवर कराना है।
हम्म।
और अगर ऐसा नहीं होगा, अगर दो दफ़ा ऐसा हो गया तो आपको तीसरी बार पेनल्टी पड़ेगी और वो पेनल्टी होगी पाँच रन की कि ऑपोजिशन को पाँच रन पेनल्टी के तौर पर दे दिए जाएंगे।
अच्छा। हम्म। देने पड़ेंगे।
हाँ जी, तो ये एक रूल है ताकि इंश्योर किया जाए कि मैच वक्त पे ख़त्म हो।
हम्म।
और
अच्छा, अगर टीम्स की बात करें तो ट्वेंटी टीम्स हैं, सबसे ज़्यादा कौन कौन सी टीम्स जो हैं आपको स्ट्रॉन्ग लगती हैं?
देखिए टी ट्वेंटी क्रिकेट जो है एक, एक इसकी खूबसूरती यही है कि आप किसी टीम को जो है ना वो नहीं कह सकते, फेवरेट नहीं कह सकते, ऑल्दो ऑब्वियसली प्रेडिक्शंस तो कर सकते हो आप। और बड़े बिग यूनिट जैसे ऑस्ट्रेलिया है, इंग्लैंड है, वेस्ट इंडीज़ है, इंडिया है, ठीक है ना, ये वो टीमें हैं जो कि न्यूजीलैंड ऑब्वियसली, साउथ अफ्रीका भी। लेकिन ये इसमें ये होता है कि बड़े बड़े अंडरडॉग्स आपको सरप्राइज कर देते हैं। Starting from 2007 world cup, T twenty world cup, जब Australia no doubt about that के इनविंसिबल टीम कंसिडर होती है तो।